दोस्तों आज मैं आपको mobile पर आने वाली incoming call के छह न्यू हिडन फीचर्स के बारे में बताऊंगा, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूज़फुल फीचर्स है। अगर आपके mobile पर डेली incoming call आती है तो आपको इन फीचर्स के बारे में पता होना चाहिए। ये फीचर्स आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको डायलर को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, incoming call setting, आप देख सकते हैं। आपको इसे ओपन करना है। अब यहीं पर दोस्तों आपको incoming call के छह हिडन फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। बात करते हैं पहली सेटिंग की, तो इसका नाम है फ्लिप टू साइलेंट रिंगर। अगर आप इस सेटिंग को ऑन कर देते हैं, इसके बाद जब भी आपके mobile पर कोई भी incoming call आता है तो आप mobile को अगर इस तरह से कर देंगे तो जो रिंग है दोस्तों वो ऑटोमेटिक साइलेंट हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये काफ़ी यूजफुल फीचर है। दोस्तों दूसरी सेटिंग का नाम है क्विट रिंगर विन लेफ्टेड। अगर आप इस सेटिंग को ऑन कर देते हैं, इसके बाद अगर आपका mobile कुछ इस तरह से रखा हुआ है और कोई भी incoming call आता है, आप mobile को जैसे ही उठाएंगे तो जो रिंगटोन है दोस्तों वो ऑटोमेटिक लो होता चला जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं जो रिंग है वो धीरे धीरे स्लो हो जाएगा। तो ये भी दोस्तों काफ़ी यूजफुल फीचर है। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक बटन को दबा दीजिए। दोस्तों तीसरी सेटिंग का नाम है इंक्रीजिंग रिंगटोन वॉल्यूम। अगर आप इस सेटिंग को ऑन करते हैं, इसके बाद अगर कोई भी incoming call आता है तो दोस्तों जो रिंगटोन का वॉल्यूम है वो धीरे-धीरे बढ़ेगा, वॉल्यूम लेवल एकदम से नहीं बढ़ेगा। यानी कि जब भी क्या होता है कोई भी incoming call आता है तो एकदम ज़ोर से रिंगटोन बजती है, लेकिन दोस्तों इस सेटिंग को ऑन करने के बाद रिंगटोन है जो एकदम ज़ोर से नहीं बजेगी, उसका जो वॉल्यूम लेवल है वो धीरे-धीरे बढ़ेगा। तो ये सेटिंग भी आप ऑन कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों चौथी सेटिंग का नाम है फ्लैश विन रिंगिंग। ये सेटिंग अगर आप ऑन कर देते हैं, इसके बाद जब भी आपके mobile पर कोई incoming call आएगा तो mobile की फ्लैश लाइट जलने लगेगी, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपके mobile पर incoming call आ रहा है। कई बार ऐसा होता है हम अपने mobile को साइलेंट कर देते हैं, जिससे हमें पता नहीं चलता है कि incoming call आ रहा है। अगर आप ये सेटिंग ऑन कर देंगे, जैसे incoming call आएगा तो फ्लैश लाइट जलने लगेगी।
दोस्तों पांचवी सेटिंग का नाम है प्रॉक्सिमिटी सेंसर। ये सेटिंग दोस्तों डिफ़ॉल्ट ऑन होती है। ये सेटिंग का काम क्या है, जब भी mobile पर इनकमिंग कॉल आता है और जैसे ही हम अपने mobile को कान पर लेकर जाते हैं तो दोस्तों जो mobile की स्क्रीन है ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाती है, जिससे दोस्तों स्क्रीन पर कहीं पर भी कुछ टच नहीं होता है, कॉल कट नहीं होती है। लेकिन अगर आप ये सेटिंग ऑफ कर देंगे और आप इनकमिंग कॉल आने के बाद जब भी अपने mobile को कान पर लगाएंगे तो स्क्रीन है दोस्तों वो ऑफ नहीं होगी और हो सकता है कि स्क्रीन पर कहीं कुछ टच हो जाए। तो हमेशा आप ये सेटिंग ऑन रखिए, जब भी इनकमिंग कॉल आएगा और आप mobile को कान पर लगाएंगे तो स्क्रीन ऑफ हो जाएगी। दोस्तों आखिरी सेटिंग का नाम है म्यूट फर्स्ट रिंग। अगर आप ये सेटिंग ऑन कर देते हैं इसके बाद जब भी आपके mobile पर कोई अननोन नंबर से इनकमिंग कॉल आएगा, यानी कि कोई नंबर है जो आपने सेव नहीं किया है, आपके mobile में नंबर सेव नहीं है और उस नंबर से आपको कोई इनकमिंग कॉल आता है, तो जो रिंग है दोस्तों पहली रिंग बजेगी नहीं, यानी कि कॉल आ रहा है तो फर्स्ट रिंग नहीं बजेगी, सेकंड थर्ड रिंग उसके बाद बजना शुरू हो जाएगी। तो ये भी यूजफुल सेटिंग है, ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, व्हाट्सएप फेसबुक पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। और एक कमेंट करके बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.